ओके स्टुडेंट्स तो आज हमें करना है चैप्टर नूमबर वन मैथमेटिक्स एट्थ क्लास के लिए चैप्टर का नाम है रेशनल नंबर और आपकी स्क्रीन पे सामने है रेशनल नंबर के बारे में तो हम जानते हैं कि रेशनल नंबर क्या होते हैं ठीक है सबसे पहले त तोगे है natural number, natural number कौन से थे, 0 से infinity या 1 से infinity, 1 से infinity, ठीक है, और whole number कौन से थे, 0 से infinity, उसके आदम ने किया था, integers, integers क्या होते थे, minus वाले भी होते थे, और plus वाले भी होते थे, negative and positive, कहा से कहा तक, minus infinity से positive infinity तक होते थे, ठीक है, अब जो हमारे past topic है, वो उससे थोड़ा सा अलग है, इसके बारे में आप पहली बार करेंगे, तो थोड़ा सा ध्यान से, क्योंकि starting में चीज़े थोड़ी सी complicated लगती है, लेकिन धीरे धीरे आपको ये चीज़े आसान लगेगी, ठीक है, तो हमारा chapter है, इसका नाम है, rational number, ओके, तो हमें जो करना है, rational number को करना है, अब हमें कि हमें क्या करना है, rational number कौन से होते है, सबसे पहले तो हमारे पास आता है, मन में ये कि rational number होते है, तो rational number को होते है, जो की fraction में हो, ठीक है, जो की fraction में हो, या फिर जो की ratio की form में हो, उनको हम क्या कहते है, these are rational number, ओके, तो rational number जो हमारे पास किस form में हो, ratio की form में होते है, ठीक ह जो ratio की form में है उसको हम क्या कहेंगे rational number कहेंगे जो p by q की form में है उनको हम rational number कहेंगे ठीक है अब p by q में इसकी एक खास बात है वो क्या है उसको हम ध्यान से देखते है p और q ये देखिए आपके definition देखेगी इसके screen पर कि ये देखी कर से इसको highlight करता हूँ एक rational number है जो की हम r से renote करेंगे इसको p by q की form में हो और दूसरी चीज क्या इसमे p और q integer होने चाहिए and q not equal to 0 ठीक है हम इसमें main चीज इसका ध्यान रखना है कि p और q किस form में होने चाहिए जी हाँ integer होने चाहिए and q not equal to 0 ठीक है अब जैसे आपसे question कुछ है कि बताओ 7 rational number है या नहीं तो answer है है क्योंकि 7 upon 1 हम उसको ratio में नहीं सकते है ठीक है तो rational number जो है वो जो है integer से थोड़े से एक युक्तियन से की integer से next stage जो आती है वो rational number के आती है उसके आप जब नहीं क्लास में जाएंगे उसके बाद आपके पास ही topic number 2 जो यहाँ पे book में है यहाँ मैं इसको highlight करता हूँ यह irrational number आएगा 9th class के अंदर हम इसको भी discuss करेंगे ठीक है तो अब यह देखे इसके अंदर symbol q p by q q is not equal to 0 and p and q belongs to integer यह जो sign है यह वाला sign होता है belongs to का ठीक है p and q के बाद है न यहाँ से highlight नहीं होगा तो हाँ यह रहा p and q belongs to integer and q is not equal to 0 अब racial number को हम q से renote करते है real number को हम r से renote करते हैं और और क्या है थे हैं से integer थे उसको हम i से renote करते हैं और natural number को n से renote करते हैं तो सब हमारे पास symbol से हमें पहले से ही पता था ठीक है next thing is decimal expansion of real number real number जो है हमारे पास rational भी होंगे irrational भी होंगे लेकिन हमें rational number की study कर लिए ठीक है तो rational number जो है यह हमारे पास दो type की होते है इसको दिखिए highlight किया है मैंने भी कि if decimal expansion of real number real number यहां पे जो है rational तोनों का group है लेकिन हमें अभी rational को करना है तो इसमें है either terminating ठीक है इसमें क्या word है यह either terminating यह रहा terminating terminating होता है जो पूरा divide हो जाए इसमें आपको कहता हूं कि बताइए 1 by 2 नीचे example है ठीक है तो हम यही से करते है कि cases in rational number rational number में दो तरह के cases होते है क्योंकि देखिए अपने को यह पता लग गया कि वो किस पॉम में होंगे P by Q की पॉम में होंगे तो जब remainder 0 हो जाए जो आप उसको divide करें तो remainder क्या हो जाए 0 हो जाए जैसे इसमें example दिया हूँ 0.5 1 by 2 कितना होता है divide करेंगे तो आप उसी तरह से यह देखिए एक और example है point number 2 52 by 100 तो यह भी क्या है पुरा-पुरा divide हो गे तो इसको हम क्या कहेंगे rational number कहेंगे ठीक है उसी तरह से अगर आप अपनी तरह से example लेते हैं तो 2 by 5 को divide करके देखिए जी हाँ 2 by 5 0.4 आएगा आगे divide नहीं हो रहा आगे 0 आ चुक है remainder तो उसको हम कहते है terminating terminating मतलब जिसको terminate क्या होता है खतम हो जाना 0.33333333 3 बार बार आएगा तो उसको represent करने का simple सा तरीका है 3 के उपर हम बार लगा देते हैं ठीक है यह देखिए 3 के उपर एक उपर जो है arrow लगा हुआ arrow नहीं यह एक बार का sign कहते है ठीक है तो 1 को आप 3 से divide करोगे तो 3 बार बार आता रहेगा उसे तरह 2 by 3 करेंगे तो बार बार आएगा इसका example number 2 देखिए 3 by 11 इसको आप divide करेंगे तो 0.272727 बार बार repeat हो रहा है तो बार बार repeat हो रहा है तो इसका मतलब है क्या है rational number है तो rational number है पहला case number 1 यह रहा जब उसका reminder 0 हो जाए और दूसरा जब उसका reminder 0 ना हो ओके तो यह चीज़े हैं जो हमें याद रखनी है कि आप इसको कर पाएंगे ठीक है तो एक बार आप इसको अपनी language में note कर लिजे मैं इसको screen को यहाँ पे एक बार रोख देता हूं यह लिजे तो case number 1 लिखे पहले फिर अपनी तरफ से example यह जो example इसमें दिए हो इसके अलावा कोई और example लिखे जी ओके और reminder जब note become 0 आप इसको pause करके एक बार आप से लिख सकते हैं हब आके बढ़ते हैं तो उसके बाद अब यह देखिए यह कुछ खास point हैसके अंदर every integer is rational number क्या हर integer, rational number है येस मैंनस 37 integer है क्युल्हाल क्या होते थे अब इंटीजर और rational क्या same है अलग इसके बड़ी category है जिसके अंदर integer भी आते है तो क्या मैं 75 को 75 upon 1 लिख सकता हूं बिल्कुल क्या 150 upon 2 लिख सकता हूं बिल्कुल लिख सकते हूं तो rational number में हमें ध्यान क्या रखना है कि remainder या तो 0 आएगा या repeat करेगा ठीक है और दूसरी चीज कि उसकी divide में कुछ ना कुछ होना ची divide में 0 नाओ यह इसकी definition थी यह rational number की तो एक बार आप definition को भी फिर से note कीजिए यह रहा यह rational number की definition है मैं इसको highlight कर देता हूं symbolicly तक complete आप इसको note कर दीजिए same ठीक है तो उसके बाद हमें बात है अब मैं कहता हूं कि क्या हर rational number भी integer होगा मैं कह सकते है कि yes possible है कुछ होंगे कुछ नहीं होंगे मैं कहता हूं कि आप बता यह 10 by 2 10 by 2 integer भी है और rational भी है कैसे क्योंकि आप इसको solo करेंगे तो 5 बचेगा लेकिन 10 by 3 तो points में आएगा तो points में आएगा तो integer नहीं होगा क्योंकि integer की definition क्या थी positive और negative क्या उसमें point के बारे में कोई बात की थी नहीं की थी इस ओके ठीक है तो there are infinitely many rational numbers हमारे पास कितने नंबर हो सकते हैं दो नंबर की चाहां answer infinite number हो सकते हैं बहुत सारे number होंगे rational और irrational के बीच में ठीक है अब इसके अंदर एक case दिया हुए हमें तो x and y are two rational number ठीक है एकस और y मर पास दो rational number है तो क्या होगा x और y को add करोगे तो rational आएगा x और y को minus करोगे तो भी rational आएगा x और y को multiply करोगे तो भी rational आएगा और x और y को divide करोगे तो भी rational आएगा लेकिन condition है कि y के value 0 नहीं होनी चाहिए क्योंकि हम इस चीज के उपर research चल रही है mathematics में till now आज की date तक 0 से divide possible नहीं 0 से divide को हम not defined बोलते हैं तो यह सारी की सारी जो हमने चोटी चोटी बाते की हैं यह है rational number के बारे में ठीक है तो यह आपको पता होना चाहिए the next thing is किया तक कोई doubt है आप इसको एक बार note कर सकते हैं जो चार point है अब हमने जो integer में पढ़ा था कि अगर a और b x और y अगर integer है उन दोनों को add करेंगे तो integer आएगा उन दोनों को minus करेंगे तो integer आएगा यहां पर अगर आप इनको डिवाइड करोगे तो rational ही आएगा यह है फरक rational number और integer में integer के लिए वीडियो मैं आपको share कर दूँगा एक बार आप उसको भी दिख सकते हैं ताकि integer की knowledge भी आपकी आजाए इस इस ओके ठीक है उसके बाद हमारे पास है तो यह था हमारा rational number के बारे में ठीक है यहां तक किसी हो को डाउट है तो हम इसको करते हैं बंद और नई वरक्षित को चलते हैं ठीक है उसके बाद आता है हमारे पास यह जो इसके अलग-अलग definitions है फस्ट पाइंट देखे रि operation of addition, subtraction and multiplication इसका मतलब है कि अगर आप 2 rational number को add करेंगे तो rational मिलेगा 2 rational number को minus करेंगे तो rational ही मिलेगा 2 को multiply करेंगे तो भी rational ही मिलेगा और 2 को divide करेंगे तो भी rational मिलेगा लेकिन condition क्या थी जी हां कि उसका numerator कुछ भी हो सकता है लेकिन denominator 0 नहीं होना चाहिए ठीक है is this okay the next thing is आपने पढ़ा है commutative property associated property ठीक है तो यह दोनों properties rational number में भी लगती है तो commutative क्या दा a plus b is equals to b plus a और associative था शायद a plus b a plus bracket start b plus c और is equals to a a plus b in the bracket plus c तो आप उसको 7th class में कर चुके हैं आप 7th class की book एक बार उठा लिए साथ में ताकि integer आप एक बार revise कर लिए ताकि आपको इस सारी चीज़े याद रहे है ठीक है अब उसमें हमने किया था additive identity यानि ऐसा number जिसको add करें कोई फरत ना पड़े तो ऐसा 0 ही है इस mistake को सोचिए आप सेकिंड का टाइम आपके पास स्क्रीन को पोज कीजिए और अपनी तरह से सोचिए जितना टाइम आपको लगता है जी हाँ additive में क्या होता है कि अगर एक प्लस है तो दूसरा माइनस होगा तो यहां पी माइनस का साइन आएगा जैसे मैं कहता हूं कि 7 में ऐसा क्या आड करें कि 0 आ जाए माइनस 7 उसी तरह 7 by 5 में ऐसा एड क्या आड करें कि 0 आ जाए तो माइनस का 7 by 5 ठीक है दारैसी प्रोकल अफ मुल्टिप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ दारेशनल नमबर इस पर यानि कि एक ऐसा नंबर है जैसे मालीजिय मैं कहता हूं कि 2 by 3 एक नंबर है इसको किस से मैल्टिप्लिकेटिव करें की बना जाए तो 2 by 3 को किस से मै बटिप्लिकेटिव करें उसका उल्टा करतो लिट में से ट्री इसी तरी कट जाएगा तो अंसर क्या आया तो उसको हम बोलते है multiplicative inverse additive inverse add करने पर 0 आई multiplicative inverse multiply करने पर 1 आई इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है उसके आद है distributed property तो distributed property आपने जो integer के लिए पड़ी थी same to same rational number में भी लगती है उसके आद आता है कि rational number को हम line पर represent कर सकते हैं answer बिल्कुल कर सकते हैं तो scale के अंदर 3 और 4 के बीच में 10 divisions है 9 divisions तो उसके अंदर हम 5 में mark करेंगे तो 3.5 हो जाएगा ठीक है तो हम rational number को line पर भी represent कर सकते हैं तो between two rational number दो rational number के बीच में कितने rational number होते हैं answer है बहुत सारी number होते हैं अगर आपको कहता हूं कि 1 से लेके 10 के बीच में कितने natural number है तो आप answer होगा answer 2,3,4,5,6,7,8,9 total 8 number है अच्छी बात है लेकिन 1 और 2 के बीच में कितने rational number है तो उनके बीचे तो point वाले कितने भी हो सकते हैं 1.1,1.2,1.3,1.11,1.5,1.11,1.6,1.11,1,1,1,3,4,7,8 कितने सारी number हो सकते हैं तो दो rational number के बीच में बहुत सारे rational number होते हैं ठीक है? Is this okay? next आता है positive rational number positive rational number क्या होते हैं? जिसका numerator और denominator याथो दुनों के दुनों positive होए, दुनों के दुनों negative हो इसके अंदर क्या होगा? जिसे 4 by 7, यहाँ पर divide का sign आएगा, misprint है यहाँ पर है minus 3 by minus 4, तो minus से minus कट जाएगा यह मैस सम्सीख चुके हैं पहले से ही और negative वाले में क्या होगा? यहाँ तो numerator negative हो, यह denominator negative हो, यह इसको लिखा हो है न यह जो notes में आपके सामने खोल रहा हो, एक बार आप इनको अपनी language में note चरूर कीजिए additive inverse एक ऐसा number जिसको add करें तो answer क्या आ जाए? 0 आ जाए तो sign change करना है, same to same वही चीज़ है जो हमने integer में पड़ी थी multiplicative inverse, add करने पर कितना आना चाहिए multiply करने पर कितना आना चाहिए, बनाना चाहिए, ओके तो यह थे हमारे chapter number 1 के basic points के notes आप एक बार इनको note कर लीजिए, यहाँ पे एक बार screen post करके आप इसको note कर सकते हैं okay, the second part is, आप इसको note कर लीजिए and third is, आप इसे यहाँ से, negative integer से note कर लीजिए, ठीक है तो इस तरह से आप इसके notes अपनी तरफ से बना सकते हैं, अपनी language में, इसमें कोई बो नहीं है, ठीक है क्या आप इसको कर पाएंगे, बिल्कुल, अब आपको करना क्या है, आपको यह जो भी video आपके पास आएगी है आपको इसको दो बार देखना है, ठीक है, दो बार से क्या होगा, कि एक बार तो आप इसको notes को बनाएंगे, तुसरी बार आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है उसके बाद हमें क्या करना है, आपके पास NCRT की बुक है, यह स्कूल वाली बुक है, और इनमेंसे अगर आपके स्कोई भी अविलेबल नहीं है, तो आपके पास बुक मिलेगी आपको इसके, वीडियो के लिंक में ही मिल जाएगी, अदर आपके ग्रूप में एक इसलिए हमें रीडिंग भी लेनी है, ठीक है, तो मैं आपको नोट्स भी प्रवाइड करा दिता हूँ इस चीज़ के, ठीक है, तो यह हमारी जो चैप्टर का जो बेसिक था, यह सारा का सारा है इसमें, अब इसमें कई तरह के कोश्चन्स आ सकते हैं, ठीक है, तो कोश्चन करने से पहले, वीडियो को पोस्ट करके, जो जो हमने नोट बनाई है, जो आपने अपनी रैटिंग में लिखें, एक बार उनके उपर, क्विक रिव्यू ले लिजिए उसका, ठीक है, हमारे पास कुछ कुश्चन्स है, यह आपको खुन रही कर नहीं है, ठीक पेज के उप आप इन कोश्चस को ट्राई करते रहें, साथ के साथ, और इनको पहले रफ्लोड भूक में ट्राई कीजी, और उसके बाद अपनी असाइन्मेट वाली नोट भूक में भी इसको साबसाद, क्योंकि मैंच प्रैक्टिस से भी, प्रैक्टिस में थे पहुचा, जो प्रैक्ट जरूरी है, ठीक है, रीडिंग भी और प्रैक्टिस भी, ओके, आज को आज आपको सिर्फ 21 कोश्चन्स तक करने है, ठीक है, तो 21 कोश्चन्स, 1 to 21 कोश्चन्स ही आपका, आज का होमवग है, इन केचे से प्रैक्टिस कीजिए, और जो डाउट आता है, आप उसको डिस्कस करेंगे, ठीक्यू